दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच तो आखिर हम एक, दो, तीन, चार, पांच से क्या सुखना चाहते हैं ध्यानी दोस्तों, इसमें जिकनी संख्याय मैंने लिखी है न, वो बहुत ही महत्यपुन है, उपर में आप देख सकते हैं, लिखा हुआ है, गागर में सागर, लेकिन मैंने गनित भी लिख रखा है, इसका मतलब यह है, गनित के माध्यम से, आज हमें बहुत ही महत्यपुन न खेल खेल में ही बहुत ही महद्धपुन जानकारी दे सके और दोस्तों आज की वीडियो को आप पूरा देखेंगे न तो आपको एक जादवी ट्रिक भी मिलेगा जी हां दोस्तों एक जादवी ट्रिक भी मिलेगा और बहुत चीछ सिखिने को मिलेगा इसलिए आज को टॉपि आपकी ऐसे ही पहतरिन वीडियो का नोटिपिकेसन आपको मिलता रहे और आप उन वीडियो का लाप उठाते रहें तो आईए दोस्तों आज का वीडियो प्रारम करते हैं यहां पर मैंने कुछ संख्या लिख रखा है तो इसमें हमें बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेगा ज तो मैंने इतना बड़ा दो क्यों लिखा है आपने पढ़ाना बहुत बड़ा दो तो अंद में दो ही आता है और वो जीवन का सत्य है तो कैसे ध्यान दीजेगा आप इस गनित को देखेंगे ना तो मज़ा आएगा और आप चाहा कुछ भी कर लो अंद में तो दो ही आएग कैसे देखें सुर्वात कहां से करते हैं हम लोग यहां से करते हैं तो हम सभी जानते हैं कि हमारा जो सरीर है ध्यान दीजे हमारे जो सरीर है तीन प्रगार के होते हूं तीन प्रगार के सरीर का मैं यहां पर नाम लिख देता हूं पहला होता है कारण सरीर दूसरा होता है यह सरीर इनको आपको क्या करना है उनको का करना है उनको तिन यह घ्वार करना ना हुआ हुआ थिन्ह Massachusetts है पीछ जाना लें कि वाद उनके चार चरण होते हैं जीवन के चार चरन उते हैं कौन कोन से चरन रहते हैं ब्रह्मे चरिया ग्रिहस्त वान्प्रस्थर स nomésक यह आम सम teammates वे जानते तो यह उनके चार चरन तो आ देख लिए चार चरन होते हैं तो भई इन चार चरनों को आपको क्या करना है शरीर को चार से गुना करना है अब सरीर नहीं है यहाद रखिए यह जो है आपको कोई भी संख्या ले सकते हैं कुछ भी संख्या लीजिएगा हाना आप ले सकते हैं हो सकता है यह आपके नाम के अक्षर हो सकते हैं अगर आपके नाम के अक्षर है तो आपको ध्यान देना है आपर पूर्णाग संख्या लेना है लेकिन अब देखिए यदि इनको हम क्या करते जोड़ दे लेकिन कैसे इनक पंच तत्वों से मिलके बना हुआ है अब वो पंच तत्व कौन कौन सा है आप लोगों ने सुना हुआ कि भगवान तो क्या आपने भगवान को देखा है और अगर आपने भगवान को नहीं देखा है तो आज के वीडियो को देखने के बाद आपको लगेगा कि अरे भगवा ठीक है भ से होता है भूमी ग से होता है गगन यहाँ पर मैंने लिख लिए गगन और व से होता है वाई यू ठीक है और यह बड़या का मात्रा इससे हम लिख लेंगे अगनी ठीक है असे अगनी और न से होता है नीर और नीर मतलब पानी ठीक है तो आपने यह सभी चीजें दे फाथ होसे मिलके बना हुआ हुआ इसके बाला आपको ढ़ों करना है जोपी आयगा उसको आपको 2 से गुना करना क्यों करें hai है यही है उसका main point कि आप सभे जानते हैं कि जीवन के 2 पहलू होते हैं आदमी जनम लिया है तूम मरेगा जीत हैं तो हार है शपलता है तो आसे फलता है फैल है तो पास है तो इसी पकार आप सब चीज निकाल सकते हैं तो इनको दो से गुना करेंगे और जैसे ही इनको आप दो से गुना करते हैं जो भी यहां पर आंसर आएगा जो भी आंसर आएगा उसको आपको चुक यह पुरा जीवन से हम बात कर रहे हैं तो हम हमारे जो शरीर है इनको हमने क्या है पूरा गुना क्या है कि इसको हम हल करें तो जो भी उत्तर आएगा उसको हमें भाग देना है अगर हम समाने भास हम यह कहा जाए जब कोई व्यक्ति मरने वाला होता है ना मरने वाला होता है तो अगर घरवाले जान गए कि हाँ इसका अंत तो उसको भागाने का तयारी चल रहा हिए nia. और या अन्प ही रिक रखा था?'L तब अगर देखे 5 परकार से, पंचा मुएत पिलाकर भागाने का तयारी हो रहा है मर गया तो ज़लाए जाएगा या फिर दफनाय जाएगा और ऐसा करने के बार लाश्ट में उसको मुक्ती मिलेगी ठीक है तो कूल प्रक्रिया को आपको क्या करना है अगर आपके नाम में जितने अक्षर है सुरवात यही से करना है क्योंकि यही जो है नस्ट होने वाला चीज है क्योंकि यही शरीर है और शरीर ही तो नस्ट होगा ठीक है तो आप क्या करें अपने नाम के जितने अक्षर है जितने अक्षर होंगे उनको यहां पर रखे और पूर नाम संख्या रखना है ठीक है तो य यह हो जाएगा 34, और 34 को आपको भाग देना है 8 से, जब हम इसको 8 से भाग देंगे न, तो 8 है कम्याठ और 8 चाओ, 32, कितना सेज बचा, ये जो सेज बच रहा है, ये जो सेज बच रहा है, दो, ये ही जीवान कर सकती है, और ये हर बार दो ही बचेगा, तो है न, गनित का है, आपको केवल इनको परटन है, मान ले जाए कोई कहता है, मेरे नाम में 7 अक्षर है, 8, 9, 10 अक्षर, कुछ भी हो, जैसे कोई बोलता है, 7, तो ठीक है न, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको 7 से गुना करिए, ठीक है, 7 से गुना करने गा, 7, 4, 8, 8, 8 में आप 5 जोड़ें करेंगे, 33 को दुगना करेंगे, तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, 66, अब 66 को आपको भाग रहें, किस से 8 से, तो किता हो जाएगा, 8, 8, 64, और 6, तो 2 ही बचेगा, चाहे तो आप ट्राइ जरूर करिएगा, निस्तितरों से आप लोग ट्राइ करेंगे, तभी तो करनीत के दो सांदर वीडियो दिखाएद रहें, किसी भी वीडियो को क्लिक किजिएगा, और एक सांदर वीडियो का आनल लिजिएगा, तो दोस्तों मिलते हैं, ऐसे ही पहत इन वीडियो के साथ, तब तक के लिए, जैहिद, जैभारौ